जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, स्वागत है आप सबका अपने YouTube चैनल Commando ACADEMY में। दोस्तों आज का हमारा वीडियो स्पेशली ssc gd की final cut off को लेकर है कि इस बार ssc gd की final cut off कितनी जा सकती है, क्योंकि इस बार एक चीज नहीं हुई थी कि इस बार के बच्चों का फिजिकल और मेडिकल साथ में हो रहा है। इससे पहले ssc gd में ऐसा नहीं होता था। इससे पहले पहले फिजिकल होता था, फिर फिजिकल के बाद में एक लिस्ट आती थी और उसके बाद में मेडिकल होता था। तो कई बच्चे इसको लेकर चिंतित है कि सर इस बार की कट ऑफ ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, कितनी जा सकती है। साथ ही मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि अब तक के फिजिकल और मेडिकल का रेशियो क्या है, कितने परसेंट बच्चे क्वालिफाई हो रहे हैं, सभी सेंटरों की जो तुलनात्मक श्रेणी है वो मैं आपको यहाँ पर देने वाला हूँ। साथ ही आपको जो कट ऑफ है वो ये बताने वाला हूँ कि पिछली बार से कट ऑफ ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, क्योंकि आपने देखा होगा इस बार फिजिकल जो बच्चे देने जा रहे हैं, मेडिकल देने जा रहे हैं, उनका रियल रिव्यू ये है कि सर बहुत नंबर आए हैं बच्चों के। क्यों? आप देखो छत्तीसगढ़ के नक्सल एरिया से जहां पिछली बार की कट ऑफ मेल की 60 थी वो इस बार 87 है, यानी फिजिकली कट ऑफ इतना ऊपर जंप कर गई है। इसका मतलब पेपर में बहुत नंबर आए हैं बच्चों के और यही आपकी घबराहट बढ़ा रहे हैं, आपकी धड़कन बढ़ा रहे हैं, क्या पता मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। इस बार पहले हम इस भर्ती की बात कर लेते हैं। तो आपको पता है छियालीस हजार छह सौ सत्रह पदों पर यह वैकेंसी है, जिसके लिए फिजिकल के लिए जो पास किए गए हैं वो तीन लाख इक्यावन हजार एक सौ छिहत्तर बच्चों के आसपास लगभग पास किए गए हैं, ठीक है, फिजिकल के लिए। अब फिजिकल के बाद में मेडिकल में कितने पास हो रहे हैं, क्योंकि पिछली जो भर्तियां होती थी मैं आपको बता देता हूं। अगर मान के चलो हम पिछली भर्ती की बात करें उदाहरण के लिए कि वो चालीस हजार पदों पर आती थी, तो उसमें क्या होता था, सीधा का सीधा आठ गुना बच्चों को फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाता था, यानी तीन लाख बीस हजार बच्चों को। फिर इसका फिजिकल होता था और इसमें से लास्ट में 2.5 गुना यानी चालीस हजार का मान के चलो कि लाख बच्चों को क्वालिफाई किया जाता था और इसमें से फाइनल मेरिट बनती थी, ठीक है। अब इसमें हो रहा है क्या, वो हम यहां तुलना कर लेते हैं। इस बार क्या हो रहा है कि इनका फिजिकल और मेडिकल साथ में हो रहा है। अभी अगर आप रेशियो देखोगे तो हर एक सेंटर का रेशियो यही आ रहा है कि साठ परसेंट से पैंसठ परसेंट बच्चे उपस्थित हो रहे हैं सौ में से, यानी जहां सौ बच्चों को बुलाया जा रहा है वहां साठ से पैंसठ बच्चे ही जा रहे हैं। इनमें से कुछ बच्चे हाइट में बाहर निकल जा रहे हैं, कुछ बच्चे चेस्ट में बाहर निकल जा रहे हैं, कुछ बच्चे रनिंग में और कुछ बच्चे मेडिकल। अगर हम ओवरऑल देखें तो बीस परसेंट इनका रेशियो पास का रह रहा है भाई अभी तक का। बीस परसेंट पास का मतलब ये नहीं सौ बच्चों को जब बुलाया जा रहा है उनमें से बीस बच्चे मेडिकल तक पहुंच पा रहे हैं, चाहे वो कुछ बच्चे जा नहीं रहे, जैसे मान लो सौ बच्चों को बुलाया उसमें से सत्तर बच्चे ही पहुंचे, तीस तो अब्सेंट ही हो जा रहे हैं। ये तो सभी सेंटरों की एक ही गणित है, क्योंकि हमारे खुद के एकेडमी के बच्चे जा रहे हैं लगातार, उनका रिव्यू मेरे पास में आता रहता है, तो ये उन्हीं का रिव्यू है, ओरिजिनल रिव्यू, आप उसमें कोई शक नहीं कर सकते।
उन सत्तर बच्चों में से बीस से पच्चीस बच्चे हाइट में बाहर हो जा रहे हैं, बाद में बच्चे पैंतालीस बच्चे, पैंतालीस बच्चों में से लगभग दस से पंद्रह बच्चे रनिंग में फेल हो रहे हैं, लास्ट में बच्चे तीस से पैंतीस बच्चे, तीस पच्चीस बच्चे, उनमें से दस पंद्रह बच्चे मेडिकल में बाहर हो रहे हैं। अब इनमें से जो मेडिकल में बाहर हो रहे हैं पंद्रह, उनमें से पांच री मेडिकल में फिट भी हो रहे हैं। तो ओवरऑल हम जो रेशियो निकालते हैं वो निकालते हैं बीस परसेंट। तो कहने का मतलब आप साढ़े तीन लाख का बीस परसेंट निकाल लीजिए भाई, यानी साढ़े तीन लाख अगर हम बात करें, साढ़े तीन लाख का बीस परसेंट कितना हो जाएगा, सत्तर हजार। तो इस बार फिजिकल से ही जो पास का रेशियो है वो रहने वाला है सत्तर हजार और पोस्ट ऑफ वैकेंसी है छियालीस हजार। यानी उसकी बजाय इस बार कम नजर आ रहा है। ठीक है, अब हम ये मान के चले कि हमारी मान लो काउंटिंग या कुछ भी करके हम इसमें मैक्सिमम दस से पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट और कर ले इसको रेशियो को, तो भी हम जो बीस परसेंट माने अगर उसको हम तीस परसेंट मान ले तो भी जो संख्या जाएगी वो जाएगी एक, कितना मान ले हम तीस परसेंट, जो कि हो नहीं रहा है। आप सब जो बच्चे मेडिकल लेके आ रहे हैं ना वो सब बोल रहे हैं कि सर जब चालीस बच्चे मेडिकल के लिए जाते हैं ना उसमें से दस से पंद्रह बच्चे फिट हो रहे हैं, बाकी सबको रीमेडिकल मिल रहा है। और रीमेडिकल में से पांच परसेंट मान के चलो कि पच्चीस बच्चों को मिला तो पांच बच्चे फिट होंगे, बीस आउट हो रहे हैं। ये रियल रेशियो है। तो अगर हम इस बात को पकड़ लें और हमने बीस परसेंट जो मैंने रेशियो माना था इसको हम मैक्सिमम किस कितना परसेंट मान सकते हैं, तीस परसेंट, यह हाईएस्ट है। अगर हम तीस परसेंट मान ले तो एक लाख पांच हजार बच्चे क्वालिफाई हो जाएंगे, जो कि कट ऑफ के लिए रहेंगे छियालीस हजार छह सौ सत्रह पदों के लिए। और पिछली भर्ती के अनुसार हम देखें तो मान के चलो सेम सा ही मैटर हो जाएगा, भले ही उससे कम जरूर हो जाएगा। इस बार कट ऑफ पिछली बार से कम जाने के चांसेस रहेंगे, ये मैं आपको बता दूं, ज्यादा नहीं जाएगी, कम जाएगी। अब ये नहीं कि नंबर में कम जाएगी, मेरा कहने का मतलब अगर कोई राजस्थान से बिलोंग करता है, पिछली मान लो सेम वैकेंसी उस हिसाब से होती तो वे कट ऑफ सत्तर पर जाती, और सेम वैकेंसी इस हिसाब से होती तो सिक्सटी नाइन पे जाएगी, यानी कम होगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। उसका कारण क्या है, जैसे पहले क्या होता था, मान के चलो कुछ बच्चे रनिंग में पास हो गए, फिजिकल में मान के चलो सौ बच्चे पास हुए, समझना बात को आप, सौ बच्चे मान के चलो फिजिकल में पास हुए पहले, इन सौ बच्चों को क्या कट ऑफ आती थी, ठीक है, तो कट ऑफ में से इनमें से मान लो अस्सी बच्चों को मेडिकल के लिए बुलाया गया। अब यहां पर तीस बच्चे मेडिकल में फेल हो गए। अब जो ये बीस बच्चे थे जो कट ऑफ की वजह से रह गए थे, ये तो रह ही जाते, इनको तो मौका ही नहीं मिलता आगे, अगर कट ऑफ नीचे भी जाती तो इनका नंबर नहीं पड़ता। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, इस बार फिजिकल और मेडिकल साथ होने की वजह से कोई भी तो पोस्ट खाली नहीं रहेगी, सभी पोस्टें फुलफिल होगी, तो कट ऑफ का जो आंकड़ा है वो बढ़ सकता है, लेकिन परसेंटेज रेशियो गिरेगा, यानी कट ऑफ कम जाएगी पहले की बजाय। इसमें कोई संदेह नहीं है, आपको फायदा होगा, इसका नुकसान नहीं होगा। कई बच्चे इससे लेकर चिंतित है। अब रही बात नंबर की, तो वाकई में नंबर बच्चों के ज्यादा है, तो मुझे लगता है जितना जंप इसने फिजिकल में किया है उतना जंप फाइनल मेरिट में नहीं होगा। उसके पीछे ये रेशियो है। आप में से जो जो बच्चे मेडिकल देके आ गए वो नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि उनके दिन कितने बच्चों को बुलाया गया था और कितने बच्चे पहुंचे थे और कितने बच्चे मेडिकल में फिट हुए, तो आपका सारा डाउट यहीं क्लियर हो जाएगा। समझ गए बात को? ये अब तक का रेशियो है लाडलो कट ऑफ का। मुझे लगता है कि कट ऑफ ज्यादा जंप नहीं करेगी अब, जितनी करनी चाहिए उसके बजाय। ठीक है, अगर आपके 9-10 नंबर के आसपास ऊपर है तो आप सिलेक्शन की रेस में हो। ठीक है लाडलो, जय हिंद, जय भारत।